ये एचपी का प्रिंटर है, इसका नाम है HP LaserJet M एक हज़ार पाँच एम एफ पी, ठीक है। ये प्रिंटर का मॉडल है, ये इसका नाम है। कुल मिला के समझ लो कि ये इसका नाम है इस मशीन का, ठीक है। ये इसका इंटरफेस है, देखो कौन कौन से बटन मिल जाते हैं। अभी ये बंद है, हम इसको चालू करते हैं यहाँ से बोर्ड से। ये हमने इसको चालू किया, चालू करते ही यहाँ देखो इंटरफेस इसका जो है इस तरह से ये आएगा। इस वीडियो में हम समझेंगे कि फोटोकॉपी कैसे करना है, ठीक है। हमारे ये कंप्यूटर में इंस्टॉल भी है, ठीक है।
है।
तो ये रेडी हो गई, ठीक है। अब हम इसमें कोई भी पेपर रखेंगे, पेपर ढूंढो एक ठो। ये हमने एक पेपर लिया है, इसकी हम फोटोकॉपी करेंगे।
है।
राहुल पकड़ो मोबाइल। इसकी हम फोटोकॉपी करेंगे। मशीन का ढक्कन खोल करके हमने इसको लगा दिया। पेपर को एडजस्ट कर दिया। जो कांच है कांच में बराबर आना चाहिए। अगर बा, बाहर निकल रहा है थोड़ा थोड़ा मोड़ सकते हो, या तो थोड़ा थोड़ा ओवर कर दो, ऊपर कर दो। यहाँ से थोड़ा सा ऊपर चला गया है, थोड़ा सा यहाँ से ऊपर आ गया, कोई बात नहीं। ये रख दिया। अब नॉर्मल यहाँ से हम इसको छाप रहे हैं, तो यहाँ से देखिए हम नॉर्मल ये जो बटन दिख रहा है ये कॉपी बटन है, ठीक है, स्टार्ट कॉपी। थोड़ा ऊपर करो, हाँ, ये स्टार्ट कॉपी बटन है, इस पर हमने दबाया और ये कॉपी चालू हो गई। ये स्कैन कर रहा है, अब यहाँ से ये पूरा यहाँ तक स्कैन करेगा, ये स्कैन हो रहा है, ठीक है। अब ये जैसे ही पूरा स्कैन कर लेगा, अब ये छापना चालू कर दिया। अब ये पेपर खींचेगा यहाँ से, ये देखो ये खींचा और ये निकाल रहा है ऊपर से, देखो ये पेपर निकला है, ये ये फोटोकॉपी इस तरह से हो गई।
ये खींच रहा है, ये थोड़ा सा खींच गया, ये थोड़ा सा खींच गया,
ये फुल डार्क में जितना मतलब था उतना। अब हम इसको चाहते हैं कि लाइट करें, तो यहाँ से देखो लाइट और डार्क का बटन बीच में दिया हुआ है, यहाँ से हम इसको क्लिक करेंगे, ये बीच में डॉट आ गया। इस साइड करेंगे तो ये लाइट होगा और उस साइड करेंगे तो डार्क होगा। ये एरो बटन से हम कर सकते हैं। इस साइड का एरो बटन यूज दबाएंगे तो हम देखो लाइट लाइट पे आ गया है। यहाँ पे, यहाँ बीच पे था ये, हमने यहाँ पे ले आया इसको क्लिक करके, ठीक है, इस बटन को। और यदि डार्क करना है तो इसको, अभी वैसे भी डार्क है, इसको हम लाइट कर रहे हैं, तो आप क्लिक करते देखिए थोड़ा सा लाइट प्रिंट आएगा, इससे लाइट आएगा। ये जो ये वाला है इससे लाइट आएगा। हमने दबा दिया है, फिर से इसकी कॉपी हो रही है, फोटो कॉपी,
ये गए, अब आएगा, आ गया है बाबा।
ये इसकी फोटो कॉपी। अब मिला लो जो ये देखिए ये थोड़ा सा लाइट है, ये वाला थोड़ा लाइट है, ये वाला ज़्यादा डार्क है, है ना, हल्का लाइट है।
ये वाला ज्यादा गोरा है,
अब और लाइट करना चाहते हो तो और लाइट कर दो यहाँ से, ये ये हम और लाइट कर दिए एक पॉइंट पे बिल्कुल। देखो तीनों में आपको अंतर मिलेगा, है ना। अब इससे भी लाइट आएगा वो,
इन दोनों से लाइट
हम्म,
है ना।
ये ये देखो ये और भी लाइट आया है ये वाला, ये थोड़ा उससे डार्क, ये सबसे ज़्यादा डार्क, ठीक है। अब इसी तरह से यदि डार्क करना है फिर लाइट और डार्क पे जाएंगे और इस पर ऐसे क्लिक करके हम इसको डार्क कर देंगे और प्रिंट यहाँ से बटन दबाएंगे तो ये हाँ मतलब डार्क कॉपी में निकल आएगा, ठीक है। ये एक चीज़ हो गई। अब हमको एक ही पेज का जो हमने यहाँ पे लगाया हुआ है इस मशीन के अंदर, उस एक पेज की कई कॉपी करना है। तो यहाँ से कॉपी बटन पे आप क्लिक करोगे, ऐसे क्लिक करने के बाद यहाँ से एरो बटन पे जाओगे आप। एरो बटन में अब ये एक है तो एक से कम तो हो नहीं सकता कि जीरो हो जाए, है ना, एक से कम तो हो नहीं सकता। तो यहाँ से नंबर बढ़ा सकते हैं, नंबर ऑफ कॉपीज, कितनी कॉपी आपको निकालनी है। अगर मेरे को पाँच कॉपी निकालनी है तो इस बटन को मैं पाँच बार दबाऊंगा तो ये एक की जगह जो ये एक लिखा है इसकी जगह पाँच आ जाएगा। देखना, एक दबाया तो दो हो गया, फिर दबाया तो तीन हो गया, फिर दबाया तो चार हो गया, फिर ये पाँच हो गया।
और छह करेंगे तो छह पेपर आएंगे।
तो अब पाँच मेरे को निकालना है तो पाँच करके मैं इंटर कर दूंगा। अगर छः निकालना है तो फिर से एक बार दबा दूंगा, छः हो जाएगा। फिर कॉपी करूंगा तो अब लगातार छः, मुझे इतनी सारी कॉपी चाहिए नहीं है इसलिए मैं इसको अभी नहीं दबा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी मैं पन्ने खराब कर चुका हूँ। अब ये देखिए छः पेज यदि लगा के इस बटन को दबा देते हो, स्टार्ट बटन को, तो ये छः पेज कॉपी करके दे देगा। मतलब आपको हर पेज के लिए अलग अलग कॉपी नहीं करना है। और यदि आपको किसी पेपर का दस पेपर निकालना है, दस कॉपी करना है, तो यहाँ से आप क्लिक कर करके यहाँ दस सेट कर दोगे, यहाँ लिख के आता है, ठीक है। ये आठ हो गया, अब ये नौ हो गया, अब ये दस हो गया। तो इसी तरह से आप निन्यानवे कॉपी एक बार में दे सकते हो। देखो बगल में दिखाया गया है कि एक बार में आप निन्यानवे कॉपी, एक से लेके निन्यानवे के बीच में कॉपियाँ निकाल सकते हो। तो यहाँ देखो अगर हमने यहाँ पे इक्कीस कर दिया तो यहाँ से अगर दबाते तो इक्कीस कॉपी निकल आएंगी एक बार में। तो इस तरह से आप यहाँ से कॉपी डिक्लेयर कर सकते हो, यहाँ से घटाने बढ़ाने का ऑप्शन मिल जाता है। ओके, यहाँ से कॉपी डिक्लेयर, लाइट प्रिंट करने का, और यहाँ से कुछ सेटिंग्स मिलती हैं जो टेक्निकल व्यक्ति यूज करता है, ठीक है ना, जो मतलब प्रिंटर सुधारने वाले होते हैं, कंप्यूटर टेक्निकल्स वाले होते हैं, वो इन सब ज़्यादा ब्रीफली कॉमन का, ये ज़्यादा अंदर नहीं जाना है, ज़्यादा एडवांस लेवल पे हो जाएगा वो। तो कॉमन रूप से ये देखिए फोटोकॉपी यदि आप सीखना चाहते हैं तो ये पर्याप्त है आपके लिए। फोटोकॉपी करने के लिए लाइट डार्क करना कि एक बार में ज़्यादा कॉपी निकालना है, कम निकालना है, वो इससे हो जाएगा, ठीक है। स्टार्ट कॉपी हो जाएगा, ठीक है। प्रिंटर टेस्ट करने के लिए जो टेक्निकल लोग होते हैं वो इन दोनों बटनों को एक साथ दबाते हैं तो टेस्ट पेज निकलता है प्रिंटर का, जिसमें आपको प्रिंटर कितने पेज अब प्रिंट कर चुका है अभी तक जब से यूज हो रहा है, तो वो सब डिटेल रहती है। तो टेस्ट पेज निकालने के लिए इन दोनों बटनों को, ये दोनों एरो बटनें जो दिख रही है ना, ये और ये, ये दोनों एरो बटनों को एक साथ ऐसे दबाएंगे तो टेस्ट पेज निकल आता है, ठीक है। तो अभी हम निकल, नहीं निकाल रहे हैं। तो फोटोकॉपी का काम आज हमने इस वीडियो पे देखा है। अब ये मशीन हमारी कंप्यूटर से भी अटैच है, तो कंप्यूटर से ये चीज़ स्कैन कैसे करेगी वो चीज़ भी हम सीखेंगे। कंप्यूटर में हमने इसे ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है और ऑलरेडी इसमें पेज भी हमने लगा करके रखा हुआ है, ठीक है। यही वाला जिसकी हमने अभी फोटोकॉपी निकाली है। तो अब कंप्यूटर में इसको कैसे डालेंगे ये चीज़ हम कंप्यूटर पर देखते हैं।
अब ये हम कम, अपने कंप्यूटर पे आ चुके हैं और ये HP LaserJet 1005 printer हमने अपने मशीन पे कंप्यूटर पे इंस्टॉल किया हुआ है, ठीक है। तो ये इंस्टॉल किया हुआ है तो हमको यहाँ पे स्टार्ट बटन पे जाना है और स्टार्ट मेन्यू पे यहाँ पे प्रिंटर और डिवाइस को अपन को सर्च करना है। तो देखो प्रिंटर जैसे ही मैंने थोड़ा सा टाइप किया ऊपर लिख करके आ गया प्रिंटर एंड स्कैनर, ठीक है। ये मैं विंडोज़ 10 यूज कर रहा हूँ, विंडोज़ 7 में थोड़ा सा इंटरफेस अलग हो सकता है, एक्सपी में अलग हो सकता है, तो थोड़ा सा फ़र्क होता है, ज़्यादा कुछ अंतर नहीं होता। तो इस पर मैंने क्लिक किया तो इसमें देखिए मेरे सिस्टम से जो जो डिवाइस मतलब मैंने इंस्टॉल की हुई है वो सारी चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं। तो देखिए यहाँ पर मेरे को HP LaserJet 1005 सबसे ऊपर यहाँ पे सेकंड नंबर पे मिल जाता है, ठीक है। अब मैंने इसका जो शॉर्टकट है क्रिएट करके अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर भी रख लिया है। यहाँ पर ये देखिए ये रखा हुआ HP LaserJet 1005 कॉपी शॉर्टकट, ठीक है। अब इस पे देखिए मैं यहाँ पे अगर इस पर राइट क्लिक करता हूँ तो राइट क्लिक करने पर ये ऑप्शंस खोलेंगे इतने सारे। यहाँ से मैं देखिए इसको ओपन कर सकता हूँ, प्रिंटर की प्रॉपर्टीज़ वगैरह चेक कर सकता हूँ, कॉपी पेस्ट कट वगैरह ये सब इतने सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। यहीं पे स्टार्ट स्कैन का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो स्टार्ट स्कैन पे क्लिक करूँगा तो जो पेपर हमने कंप्यूटर पे लगाया है वो स्कैन हो जाएगा कंप्यूटर में आने के लिए, ठीक है। तो यहाँ से अपन को इतने सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। ये हमने राइट क्लिक करके निकाला, ठीक है। अब हम चाहे तो इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। ये हमने डबल क्लिक किया तो ये प्रिंटर का पूरा स्टार्टअप ओपन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इतने सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। अब हम पेपर को क्योंकि स्कैन करना चाहते हैं तो ये हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। देखिए ये लिखा है स्कैनर, डॉक्यूमेंट और पिक्चर, इस पे हमको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इस इंटरफेस में देखिए ऊपर अपन को टाइप मिल जाता है, प्रोफाइल मिल जाती है, किस टाइप का डॉक्यूमेंट आप करना चाहते हो स्कैन, डॉक्यूमेंट टाइप का है, फोटो टाइप का है, ठीक है। तो इसको मैं कुछ नहीं करता, फोटो एज अ डिफॉल्ट है, फोटो ही मेरे को स्कैन करना है फोटो के रूप में। सोर्स फ्लैट बेड मिल जाता है, यहाँ पे और भी ऑप्शन रहते हैं, अभी फिलहाल इसमें एक ही है। यहाँ से आपको कलर मिल जाता है और ब्लैक एंड व्हाइट का ऑप्शन मिल जाता है या ग्रे स्केल मिल जाता है। ग्रे स्केल में भूरा टाइप का आता है, ब्लैक एंड व्हाइट में ब्लैक एंड व्हाइट पेपर आएगा, कलर में पूरा कलर आएगा, जिस कलर का आपने पेपर लगाया उस कलर में आएगा। हालांकि वो पेपर भी ब्लैक एंड व्हाइट ही है तो ब्लैक एंड व्हाइट ही आएगा, भले हमने कलर किया, जैसा लगाओगे वैसा ही आएगा इसमें कलर में, ठीक है। फॉर्मेट यहाँ पे दिख रहा है कि जो चीज़ आप स्कैन कर रहे हो उसका फॉर्मेट क्या होगा, जेपीजी होगा, बीएमपी होगा, पीएनजी होगा, टीआईएफ होगा। तो इसका फॉर्मेट हमको जेपीजी ही रखना है, जेपीजी मतलब फोटो का फॉर्मेट, ठीक है। यहाँ पे रेजोल्यूशन बता, डीपीआई और रेजोल्यूशन दिख रहा है। डीपीआई डॉट्स पर इंच कहलाता है, डीपीआई का फुल फॉर्म होता है डॉट्स पर इंच, ठीक है। मतलब किसी पिक्चर को दिखाने के लिए डॉट कितने होंगे, कितने डॉट को मिला करके वो फोटो बनाई गई है, ठीक है। डॉट पर इंच का मतलब ये होता है जितने ज़्यादा पिक्चर में डॉट होंगे उतनी अच्छी क्वालिटी दिखेगी, ठीक है। तो 300 यहाँ पे रेजोल्यूशन 300 है, नॉर्मल कहलाता है।
इसमें थोड़ा ठीक ठाक फोटो दिख जाती है, और इससे यदि कम करोगे तो थोड़ा सा पिक्चर की क्वालिटी घटेगी और बढ़ाओगे तो बढ़ेगी। तो रेजोल्यूशन जितना हाई रहेगा उतनी अच्छी क्वालिटी पिक्चर की मिलेगी, ठीक है। तीन सौ तीन सौ में अच्छी पिक्चर आ जाती है, ठीक है। तो तीन सौ ही रहने देते हैं। यहाँ पे ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट आपको बढ़ाने घटाने का मिल जाता है, तो इसको भी हम कुछ नहीं करते हैं, ये बाय डिफॉल्ट सेट है, प्रिंटर की सेटिंग है, तो इसको हम बिल्कुल भी नहीं छेड़ेंगे और इसको स्कैन करेंगे, ठीक है। स्कैन पे जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पे भी देखो तीन दो ऑप्शन मिल रहे हैं। आप प्रीव्यू देख सकते हो, पहले प्रीव्यू पे क्लिक करोगे तो आपको पूरा स्कैन करके वो पहले प्रीव्यू दिखाएगा। देखिए मैंने प्रीव्यू पे भी क्लिक कर दिया, ठीक है। तो ये अब मशीन थोड़ा सा हल्ला कर रही है और चल रही है, वो स्कैन कर रहा है शायद प्रीव्यू दिखाने के लिए। ये देखिए प्रीव्यू दिखा रहा, पेट पेज थोड़ा सा टेढ़ा लगा हुआ था तो टेढ़ा स्कैन हुआ है, देखो। तो यहाँ से आप प्रीव्यू देख सकते हैं, अगर प्रीव्यू आपको सही लग रहा है तो आप यहाँ से स्कैन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको स्कैन कर सकते हैं। अभी मैं इसको कैंसिल करता हूँ और फिर से डबल क्लिक करके खोलता हूँ। बगैर प्रीव्यू देखे भी आप स्कैन करके डायरेक्ट इसको स्कैन कर सकते हैं। अब की बार मैं डायरेक्ट स्कैन पे क्लिक कर रहा हूँ और ये प्रोसेस चालू हो गई स्कैन होने की। देखिए ये देखो प्रोसेस चल रही है स्कैन होने की, ये पिक्चर स्कैन हो रही है और स्कैन होते ही ये कुछ हमको बोलेगा मैसेज के थ्रू, हम उसको देखेंगे। ये देखिए स्कैन हो गया है और ये देखिए नेक्स्ट करने को बोल रहा है, हम इसको नेक्स्ट करेंगे। यहाँ से स्कैन हो चुका है, यहाँ पे हम इसको नेक्स्ट कर देंगे, नेक्स्ट कर दिया। ये यहाँ पे देखिए इंपोर्ट करने के लिए बोल रहा है, अब हम इसको वापस इंपोर्ट कर देंगे, इंपोर्ट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हमने इंपोर्ट पे क्लिक कर दिया और ये स्कैन हो गई फोटो और ये ऑटोमेटिक इसको स्कैन होने के बाद खुल भी गई, ठीक है। ये पाथ भी दिखा रहा है कहाँ पे स्कैन हुई है, पिक्चर के अंदर, ठीक है। ये देखिए अब हम वापस से फोल्डर पे चले जाते हैं। देखिए यहाँ से पिक्चर के अंदर चले जाते हैं और पिक्चर के अंदर जाने के बाद हम आज की डेट का फोल्डर देख लेते हैं। आज की डेट में जो जो स्कैन हुए हैं उस फोल्डर में दिख जाएगा। सबसे लास्ट फोल्डर ये है, इसमें आई है वो पिक्चर जो हमने स्कैन किया है। ये देखिए इस तरह से ये स्कैन की हुई फ़ोटो ये यहाँ पे दिख रही है। इसको हम जूम कर सकते हैं, जूम इन कर सकते हैं, जो भी आप इसमें कनेक्शन करना चाहो कर सकते हो फोटोशॉप वगैरह में, जहाँ से भी आप करना चाहते हो, ठीक है। तो इस तरह से हमने सीखा कि कंप्यूटर मतलब फोटोकॉपी मशीन का कैसे यूज करना है, फोटोकॉपी कैसे करना है और उस प्रिंटर से हमको स्कैन कैसे करना है कोई भी डॉक्यूमेंट, ठीक है। प्रिंट का पहले ही वीडियो बता चुका हूँ जो कि चैनल पे अपलोडेड भी है, आप देख सकते हैं, ठीक है।